तो आज हमारे पास लाबागनी थिरी जिसे मैं पिछले तीन दिनों से यूज कर रहा हूँ और मैं इस फोन को काफी अच्छे से टेस्ट कर चुका हूँ तो आपको बताऊंगा ये फोन आपके लिए कैसा है तो सबसे पहले बॉक्स को अन्बॉक्स करते ही आपको फोन मिल जा तेस साइड में प्लास्टिक का फ्रेम है लेकिन जो कैमरे के आज-पास का फ्रेम है ये आपको मैटल मिल जाता है वैसे इस फोन का जो कलर हमारे पास है इसका नाम है है तर गिलास बाकि इसका एक वाइड बैरेंट भी आता है वो मुझे काफी जादा प्रीमियम लग रहाता है आज के लिए सभी फोन की तरह इसमें भी आपको 3.5 mm जैक देखने को नहीं मिलता है और हाँ सिम स्लोट में आपको हाइब्रीड सिम स्लोट मिलता है तो आप दो सिम तो चला लोगे लेकिन मेमोरी काड अलक्स से नहीं डाल पाओगे और अगर बात करें डिस्पले की तो आपक कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है क्योंकि इसमें 1200 की पीक ब्राइटनेंस HDR कॉंटेंट भी अराम से चला पाओगे क्योंकि इसमें वाइडवाइन 11 का सपोर्ट है और इसके इन डिस्पले फिंगरपिंट और फेस लॉक्त की स्पीड भी काफी सही है जैसा कि इस प्राइस रेंज के अंदर हम काफी ही बेसिक फोन देखते आया है लेकिन लावा ने काफी अलग कुछ करके दिखाया है पीछे आपको जो यह सेकंड़ी डिस आप इस वाली डिस्पले से अराम से कर पाऊगे यहां तक कि आप इस डिस्पले से कॉल भी रिसीव कर सकती हो तो आपको चोटे मुटे काम के लिए अपनी में डिस्पले यूज नहीं करने पड़ेगी जिसके चलती है बहुत ही बड़ी दिक्कत मुझे दिखाई दिए दि लेकिन अगर इसी वीडियो को मैं इसके बैक डिस्पले से रिकॉर्ड करता हूँ तो यह 403 में रिकॉर्ड होगी जो उपर और नीचे दोनों जगे से क्रॉप हो जाएगी तो अगर आप इंस्टाग्राम पे स्टोली लगा होगे तो उपर और नीचे दोनों जगे ब्लैक जाएगा और हां इस डिस्पले के अंदर एक अनिमेशन आती है जिसमें आपको एक डॉक देखने को मिल जाता है जो काफी सारी चीजे करता है और जब भी नॉटिफिकेशन आईगे तो आपको यहीं दिखने वाला है हाला कि फोन को चार्ज करने पर भी यहां पर एनिमेश लगा रखा है और लॉंग प्रेस करने से फ्लैस लाइट भी ऑपन हो जाती है सेटिंग में आपको एक्शन की नाम से फीचर मिल जाएगा जिसे ऑपन करके आप इसे पूरी तरीके से कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से एप्लिकेशन सेट कर सकते हो या फिर कोई प्रोजेशन भी काफी सही है आपको इसकी आदत पढ़ जाएगी आप इसे मल्टिबल वार यूज़ करने वाले हो और काफी सही लगा मुझे पर यार एक दिक्कत भी है जब भी लॉक स्क्रीन पर होता है तब ये एक्शन बटन काम करता है और अगर प्रोसेसर की बात करें और आप देखी सकते हो रिजल्ट बिल्कुल कोंस्टेंट निकल कर आया यूज़ भी बिल्कुल स्मूद चलता है अनिमेशन भी भरबर के दी गई है कहीं बी एनिमेशन कट नहीं करी गई है कहीं भी आपको कोई एड नहीं मिलने वाला कोई ब्लॉट वेयर नहीं इसके अं और इसमें नाइन लेयर कूलिंग सिस्टम यूज़ करा गया है तो लंबे टैम तक गेम खेलने पर भी फोन ज्यादा हीट नहीं होता है कैमरे में आपको ट्रिपल कैमरा सेटप देखने को मिल जाता है फिप्टी प्लस एट मेगा पिक्सल सोनी का सेंसर है जिसमें और दूसरा बात करें आपको हर एक फोटोस में थोड़ा रेडी स्टोन देखने को मिलेगा और कभी-कभी तो फोटोस काफी डल्स आती है जिनमें कलर्स बहुत ही गम होते हैं तो इतना कंसिस्टेंट रिजल्ट नहीं आते इसके यह अच्छे से अप्टिमाइज नहीं है लेकिन एक फ फोकस करने में काफी दिक्कत होती है काफी बार मैं सब्जेक्ट पर टैब करता है रहता हूं और यह फोकस ही नहीं करता पर आई होप की जल्दी से लावा इसके लिए कुछ अपडेट देगा और यह सारी चीज़े अच्छे से फिक्स हो जाएंगी सो अब आप जो वीडिय से सिर्फ 1080p ही वीडियो रिकॉर्ड हो पाती है इसमें आपको डूल स्टीडियो स्पीकर मिलते हैं जो डॉल वी ऑडियो के साथ आते हैं जो लाउडनेस के मामले में इतने ज्यादा लाउड नहीं है लेकिन जो भी आब आ जाती है वह बहुत क्लियर आती है काफी बैलेंस है इसमें आपको काफे सारे एक्स्टाफ फीचर्स भी मिल जाते हैं जैसे एंटी ठेट प्रोटेक्शन जिसमें मुल्टिपल ऑप्संस हैं जैसे अगर कोई भी आपका फोन चार्जिंग से निकालता है तो इससे आवाज आने लगती है और अगर आपकी एयर फोन भी प्राइश रेंज के अंदर इस फोन के अप्टिक सबसे अच्छे हैं इसमें 5000 अमेज की बड़ी बैटरी जो नॉर्मल यूजर्स के अंदर फोन को एक दिन तो अराम से चला देती है बाकि 66 वाट को फास्ट चार्जर भी आता है जिसने इस फोन को 37 मिंट में 0293 चार्ज कर जाएगा और दूसरी बैस चीज की आपको कहीं नहीं जाना आप जो भी करवाना चाहते हो आप घर पे करवा सकते हो यह थी पूरी कहानी इलावा अगनी तरीकी देखो इस प्राइस रेंज के अंदर यह फोन मुझे काफी अच्छा लगा बस इसका कैमरा थोड़ा सा ऑप् अब थोड़ा ध्यान से सुनना देखो हमने बहुत दिन बाद कोई लॉंग वीडियो बनाई है तो आपका फीड़ चाहिए आपको यह वीडियो कैसी लगी हम क्या-क्या इंप्रूव कर सकते हैं अगली वीडियो के अंदर वो जरूर बताना कमेंट के अंदर पाकि आपको यह फोन कैसा लगा अगर इससे कोई भी कोशन है तो नीचे कमेंट कर देना आपको अंसर मिल जाएगा बाकि और ऐसी वीडियो के लिए टैग स्क्रीट को सब्सक्राइब कर लेना